डियर इस्टुडेंट, गुड मॉर्निंग अलाफ यू आज का हमारा टॉपिक है भू आकरिती विज्ञान हमने पिछले वीडियो में देखे थे भूगोल से सम्बंधी जो समान्य जानकारी है यानि कि उसकी प्रित्वी की उत्पत्ति, उसकी आंतरी सरचना और भूगोल ये तीन पॉइंट हम देखे हैं पिछले वीडियो में अब देखेंगे हम भूगोल के जो यूनिट्स है भू आकरिती वीडियान है, जलवाई वीडियान, समुद्र वीडियान, थोठ है, जनसंख्या भूगोल है इन सभी से सम्बंधी दो-दो अध्याय का जो सौर्ट क्वेस्टन आंसर है कॉम्पुटिशन एक्जाम में आते हैं वो पहले देखेंगे, इसके बाद बाकी के यूनिट को भी ऐसे दो-दो करके लेके जाएंगे, ताकि सभी एक साथ चले तो आज हम स्टार्ट करेंगे भू आकरिती वीडियान की प्रकृती है इसके अंतरगात हम जितने भी क्वेस्टन आते हैं उनका अध्यान करेंगे उसके अंतरगात आपके अर्थ से, परिभासा से, विशाय छेत्र, संकल्पना, उपागम इन सभी से क्वेस्टन बनते हैं जो की कॉम्पुटिशन एक्जाम हो या मेन एक्जाम हो उसमें आपके क्वेस्टन पूशे जाते हैं तो इसमें जो भी क्वेस्टन बनते हैं उनका आज हम अध्यान करेंगे तो चलिए श्टार्ट करते हैं तो इसमें आपका फर्ष्ट क्वेस्टन बनते है भू आकरिती विज्ञान की साबदिक अर्थ क्या है तो चलिए दee ज़िए इसका साब्दीक अर्थ क्या है आटिभी करते है जो यूणानी भाहशा के यानि की यूणानी भाहशा गृज़ के तीन सब्दों से मिल कर वना है कौन-कौन से जी यानि की प्रिथ्फी जी से क्या करते हैं हम अर्थ और मौर्फी का मतलब होता है फॉर्मस यानि की रूप और लोजस का मतलब होता है वरणन यानि की इसका साब्दी कर्थ क्या हुआ प्रिथ्वी के जो आकरिती है उसका क्या करना यानि की उसके रूप का वरणन करना यानि की भू आकरितिक विज्ञान का शाब्दी कर्थ है इस्थारूपों का वरणान, यानि कि प्रिथ्वी के जो इस्थाल है, यानि कि प्रिथ्वी में जीतने भी धराता है, उसके जो रूप है, उसका वरणान करना, यानि कि इस्थारूपों का अध्यान या वरणान, या आपको क्या है, भू आकरिति विज्ञान का शाब्दी कर तो आपको जो question में आये गा भू अक्रितिव ज्यान के शाब्दी करत हो तो आपको इसमें टीक लगाने है इस्थारूपों का ध्यान या इस्थारूपों का वरणन फिर आपको second question है भू अक्रितिव ज्यान किसे कहते हैं भू आक्रिति विज्ञान से तातपरी है भू आक्रिति विज्ञान वह विज्ञान है जो इस्थल मंडल के विभीन उचावचों का अध्यान करता है उचावच का मतलब क्या होता है इस्थल रूप या उचावच या इस्थल क्रिती ये सभी क्या है एक ही है इसमें के तीन प्राकार के होते हैं यान के इस इस्थार रूप जो है प्रथम सरेड़ी के 12 सरेड़ के 33 सरेड़ी के में तो उनकर उन सभी का अध्यान किसमें क्या इता है भू आकृति विज्ञान में हो गया आपका यह भू आक्रिती विज्यान के विशेश शेत्र कौन कौन से है तो आपका भू आक्रिती विज्यान के विशेश शेत्र नीम्न है पहला है आपका उच्चावचो मतलब इस्थर रुपो का अध्यान फिर आपका सेकेंड है इस्थर रुपो को निर्मित करने वाले भू आक्रितिक प्रक्रम यानि की कारक जीतने भी नदी वगर है उनका अध्यान फिर आपका भू आक्रितिक अध्यान के उपागम या विधी यानि कि भू आक्रितिक जो अध्यान के उपागम है या विधी है उनका ये सभी आपके किस्मात है भू आक्रितिक ज्यान के विशाशेत्र में फिर आपका नेश्ट क्वेस्टन है आपका नेश्ट क्वेस्टन है उच्चावचों यानि की इस्थरूपों को कितने स्रेडियों में विभाजित किया गया है तो उच्चावचों को तीन स्रेडियों में विभाजित किया गया है कौन-कौन से प्रथम स्रेडि के उच्चाव तो इसमें अगला question बनता है आपका प्रथम स्रेडी के उचावच या इस्था रूप किसे कहते हैं तो प्रथम स्रेडी के उचावच के अंतरगत प्रिथ्वी के प्रमुख इस्था रूपों को रखा गया है वो कौन कौन से है महधीप वा महाशागर ये आपके प्रथम स्रे स्रेडी के उचावच या इस्था रूप है तो आपके question जो अग्जाम में आएगा कि प्रथम स्रेडी के उचावच कौन से है तो इसमें option रहेगा महधीप वा महाशागर परवत पठार मैदान जील तो इसमें आपको लगाना है महाद्वीब और महाशागर तो अगला question दे निर्मित इस्थर रूपो को क्या कहते है इसमें सामिख किया जाता है तो प्रथम स्रेडी के उचावच कोन है महधीप महा शागर उसके उपर निर्मित स्थर रूप कोन और मयासागर से क्या नीरमीत है जल से वह है जिल तो आपकी ये 4 को किसमें रखा गए है 32 रेडि में रखा गए है फिर आपका अगला क्वेस्जन बनता है तो debating रैश या इस लह करहते हैं या इसके अंतरकरत कौन-कौन से इसलहकरिति को रखा गए है तो 33 स्रेडी के उच्चावस के उपर निर्मित इसला क्रिती को 33 स्रेडी के उच्चावस कहते हैं और 32 स्रेडी के उच्चावस कौन को से है परवत पठार मैदान और जिल और इनके उपर निर्मित जो इसला क्रिती है वो क्या है 33 स्रेडी के उच्चावस है तो परवत पठार बार का मैदान आधी ये सब किसके उपर बनता है द्वीती सेड़ी के उचावच के उपर यही क्या कहलाता आपका द्रीती सेड़ी के उचावच इसका ध्यन किसके अंतरत किया जाता है भू आकरिती विज्यानि उसका विश्याच छेत रहे ये प्रथम द्वीती और त्रीती स प्रक्रम को हम कारक भी कहते हैं, जो कि भू आकरिती निर्मार के कारक है, जैसे आपके नदी है, हीमानी है, वायू है, ये सब क्या है, भू आकरिती निर्मार करने वाले कारक या प्रक्रम है, तो इससे क्या तत्परे है या इसका क्या अर्थ है, या किसे कहते हैं भू आकरित बहुतीक प्राप्रांग CAR. ये सबी किसमे आजाते हैं आपके और जो भुकम भी इसमे आजाते हैं ज्वाला-मुखी 여기 इसी के आन्तरगत आयाते हैं It's सभी क्या करता है इस्थर रूपों का निर्माड करते हैं जो कि भौतिक भी है और रसानिक परिवर्तन भी होता है इसमें आपके तापन वगेरा किसमें आता है रसानिक परिवर्तन में और भौतिक में क्या क्या आता है ज्वाला मुखी है भूकम है आपके जुन नदी है हिमा है इनसे क्या होता है इस थरुपों कर निर्मान होता है और यही सब क्या है प्रक्रम है और यह प्रक्रम कितने प्रक्रम के आंतरजाद प्रक्रम और बहिर जाद दो प्रकार के होते हैं तो यह है आपका भुवाक्रितिक प्रक्रम किसे कहते हैं इसका अंसर तो इसमें सौर्ट डि઼ली स्वरुण को प्रभाइद करता है यह किस प्रक्रम का है तो इसमें आप क्या लखेंगे भू अकृतिक प्रक्रम आ जायेग। फिर आपका अगला क्वेस्टन हैं यानिगत इतने प्रकार के होते हैं तो फूं आकृतिक प्रकरम दो प्रकार के यानि कि दो प्रकार के होते हैं कौन से एक अंतरजाद प्रक्रम या अंतरजाद बल या अंतरजाद सक्ति के थे हैं दूसरे को कहते हैं बहिर जाद प्रक्रम या बहिर जाद बल इसके अंतरगत आपके जो आता है और ये ये दोनों के आपके प्रक्रम हैं अंतरजाद के अंत प्रकरव कौन कौन से है यानि की जो आपके भू आकरितिक नीर्मान के जो अंतर जार प्रकरव है या बल है उसके अंतरुक्त कौन कौन से कारकों को सामिल किया है तो वो है आपके आकाष्मिक attitudes दुर Gran international दो काराख जिसको सामिल किया गए अकाष्मिक नंतर ज्वाला मुखी भू इस खलन ये तीन है आपके और दिर्ग कालिंग जिसमे है महद्वीप वा परवात नीर्मान कारी इसके अंतर का तथा कुछ अन्या भी है वो है उपरू मुखी वल अधो मुखी वल तनाव शंपीडन भ्रंशन वलन परिवहन निच्छेपड ये सब भी इसी में सामिल है आपके अंतरजात वलो में जो की दिर्ग कालि संचलन का एक क्या है ये ये इसका भाग है जो की उपरी रूप से होता है लेकिन ये क्या है आपका दिर्ग कालि परवात नीर्मान वा महद्वीप नीर्मान कारक ये आपका है अंतरजात प्रक्रम फिर हम दे प्रची का है, इन सब का निर्मान करने वाले जो धरतल के उपरी तत्व है वो सभी किसमे आजेंगे बहिर जात भुवाकृतिक प्रक्राम है उधरातल के सतह के जो नीचे है सतह और सतह के नीचे तो वो कौन से अंतर जाता है वलन भरंशन वो सभी किसमे जाता है आपके अंतर जात में आता है फिर आपके नेश्ट क्विस्चन है उच्चावचो यानि की इस्थारूपो के अध्यान के कौन-कौन से उपागम या विधिया है तो आपके इस्थारूपो के अध्यान के कौन-कौन से उपागम या विधिया है वो है निम्न तो पहला है प्रमुख कारिया, इसके अंतर प्रमुख कारिया, यह क्या है उसका विधिया, प्रथाम, इसमें क्या करते हैं, इस्थर रूपों का वर्डन करते हैं, फिर वर्गी करण और व्याख्या करते हैं, फिर आपका श्रेकेन उसकी उपागाम या विधिया, भू आकरि लेशर विधी यानि की इसका क्या जाता है जो श्रमर्शया है उसको सुलजा जाता है आंकडों की समस्या को यह आपके चार प्रमुख इसके उपागम या वीधिया है जो इस्थर रुपो के अध्यन के फिर आपका अगला प्वेशन बनता है इस्थार रूपों यानिके उच्चावचो का वरणन किस किस तरह से कर सकते हैं तो यानिके उच्चावचो का वरणन हम कई रूपों में कर सकते हैं तथा कई अधारों पर किया जा सकता है वो कौन कौन से है श्रमानियता इस्त्रकृति विश्ष्ष्ष्षाओं का वरणन तीन तरह से किया जाता है यानि कि आपके जो इस सरूप है उनकी जो विशेस्ता है उसके अधार पर इसका वरणन कितने प्रकार से किया जा सकता है तीन प्रकार से एक व्यक्तिनिष्ट वरणन दूसरा है वस्तुनिष्ट वरणन और तिसरा है जन्निक वरणन तो इसमें व्यक्तिनिष्ट वरणन किसे कहते हैं वो देखते हैं आपका अगला क्वेशन बनता है इस्थार रुपो की वेक्तिनिष्ट वरडन से क्या तात परिया है यहां से एक क्वेशन निकला है इस्थार रुपो की वेक्तिनिष्ट वरडन से क्या तात परिया है तो इसके अंतरगत आता है आपके इसके अंतरग ओध्यू घ्लाव में कुछ पता ही नहीं है ऐशर सणराल वक ती उस शेत्रक की भोतिक द्रिश्य की जहलक पालेते हैं यानि कि क्या पालेते हैं जो वक्ति भूह आखरितिवी ज्यान के बारे में कुछ भी नहीं जाता मैं वे वक्ति भी उस जो प्रस्तूती दिये है इस्थारूप की प्रस्तूती दिये है उसको देखकर ही क्या कर लते है उसका जहलाक उसका वास्तविक रूप देख लेता है उसमे यही आपको क्या है व्यक्तिनिष्ट वर्णन है यानि कि किसी भी छेत्र का उसके जो इस्था करती है उसका ऐशा तरह से आकरसित रूप से उसको प्रस्तूत करना की सामने वाला जो वेक्ति उसके बारे में नहीं जानता हो वो भी उसको वास्तिविक रूप से देख सके कि हाँ ये इसल है और मुझे दिखाई दे रहा है ऐसा उसे समझ में आ जाए ये क्या होता है आपका वेक्ति निष्ट वर्णान यानि की आँखो देखा हाल प्रस्तूत करना जो की दूसरा वेक्ति भी उसके माध्यम से देख सके और वास्तविक उसको दिखाई दे यानि कि उसकी जहला को उसको वास्तविक दिखाई दें यह होता है आपका व्यक्ति निष्ट वर्णन इसमें क्या काते हैं इसला कृतियों का व्यक्ति निष्ट वर्णन करते हैं फिर आपका अगला क्वेस्चन नेश्ट को इसने इस्थर रूपो यानि कि उच्चावचो का वस्तु निष्ट यानि कि वरणन से क्या तत्पर है यानि कि इसमें वस्तु निष्ट को व्यकल्पिक वरणन नहीं वैज्यानिक वरणन या मातरात्मा कवरणन भी कहते हैं ये आप ध्यान देंगे वस्तुनिष्ट को वैज्यानिक वरणन भी कहते हैं और मातरात्मा कवरणन भी कहते हैं तो इस्थर रूप यानि के उच्चावचो का वस्तुनिष्ट वर्णन से क्या तत्परहिया, क्या अर्थ है? इसका अंसर है इस विधी के अंतरगत गडिती एवन श्रांखी की विधी को सम्मिलित किया जाता है इसमें वस्तुनिष्ट का दूसरा अर्थ क्या है? मातरात्मा करना तो इसमें क्या करते हैं? गडिती एवन श्रांखी की विधी को सम्मिलित किया जाता है पहले छेत्र में इस्थरूपो को क्या किया जाता है? सर्विछड और मापन किया जाता है यही क्या है आपका? वस्तुनिष्ट वर्णन करते हैं इसी को और दूसरे सद्दों में विध्यानिक वर्णन या मातरात्मा क्वर्णन ये तीनों आपके एक ही है और इसके अंतरगत क्या करते हैं? पहले छेत्र का सर्विछड करते हैं, उसका मापन करते हैं फिर आंकडों से जो है उसका विशलेशार करते हैं आंकडों की जो समस्या हते हुँ से सुझाते हैं इसके बाद क्या करते हुए उसका वर्णन किया जाता है यह है आपका वस्तुनिष्ट वर्णन यानके आपके जो प्रायोगी काल्य करते हैं तो वो क्या है आपका वस्तुनिष्ट वरणन कहलाता है फिर आपका second question है इस्थर रूपों या उचाउचों के जन्निक वरणन से क्या तत्पर है या किसे कहते हैं तो इसके जन्निक वरणन मतलब उसके जन्म से यानि के उत्पत्ती से समंधित होता है तो चले देखते हैं ये इससे क्या तत्पर है जन्निक वरणन के अंतरगत इस्थर रूपों के शमान या विवरण के शाथ उनके उत्पत्ती समंधित कारणों का भी अध्यान क्या जाता है यानि कि इसके अंतरगत क्या अध्यान क्या जाता है किसी भी इस्थर रूप है उसकी समानी जो वीवरण है उसका अध्यान के साथ क्या करते हैं उसकी उत्पत्ति कैसे हुई और कहां श्री हुई इसका अध्यान हम करते हैं ये होता है आपका जनलिक वरणन फिर आपका अगला question इस्थर रुपो या उच्चाउचो का वर्गी करण किन-किन अधारों पर किया जाता है तो वो देखते हैं इस्थर रुपो यानि कि उच्चाउचो का वर्गी करण किन-किन अधारों पर किया जाता है तो इसका अंसर है इस्था रुपो या उच्चाउच्यों का वर्णन नीमन अधार पर किया जाते हैं वो अधार कौन-कौन से है शमानिया तर दो प्रकार के होते हैं यानि कि दो अधार दिया जाते हैं वो कौन से एक मातरात्मक अधार अदूत्र है जन्निक अधार तो मातरात्मक अधार भी हम बता हैं मातरात्मक भी इसमें क्या करते हैं आकडों के एक अत्रित करते हैं फिर इसका विशलेसाड करते हैं फिर उसका वनन या वाख्या करते हैं यह है और इसमें क्या है जन्निक अधार में उसके उत्पत्ति से समंधि जो है उसको जोड़ा जा तो मात्रात्मक या अजन्निक अधार पर इस्थर रुपो यानिक उचावचो का वर्गी करण किस प्रकार किये जाते हैं। इस्थर रुपो का वर्गी करण कैसे करते हैं या किस प्रकार करते हैं। इसका अधार है जब इस्थर रुपो यानि कि विचावचो के वर्गी करण का अधार इस्थर रुप की उद्पत्ति प्रक्रिया से समंधित होता है। तो उससे जन्निक वर्गी करण कहते हैं। यह आ इस्थर रूपों यानि कि उचावचों की व्याख्या किन किन अधारों पर किया जा सकता है तो इस्थर रूपों की व्याख्या नीम अधारों पर किया जा सकता है वो कौन कौन से है एक सर्राचना या उसके स्वरूप के अधार पर कि उसकी जो इस्थर रूप है उसकी सर्रा प्रक्रम कारक यानि कि जो प्रक्रम है उसके अधार पर भी उसका व्याख्या किये जाता है फिर आपका next question है जो घटनाय हुई है वो आपका कालो नुक्रम उपागम है उसको देखते हैं। परिमाणात्मक या अनुभविक उपागम इसमें क्या होता है? कोई भी इसला कृती का निर्माण हुआ रहता है और ज्यादा अपर्दन के कारण क्या होता है? उसका जो पूनाह निर्माण का प्रमाण नहीं मिलता तो इसमें क्या करते है? अनुभाव के अधार पर उसका क्या करते हैं? अध्यान करते हैं. उसका विशले साड़, उसके समस्याव का शमधान करने का प्रयास करते हैं. यही क्या होता है आपका? परिमाडात्मक या अनुभाविक उपागम. फिर आपका प्रादेशिक उपागम. अगला, तो इसके अं उसका उस शेत्र के अधार पर अलग अलग भागों में विवाजित करके अध्यन करते हैं। इसके अलावा अत्व इस उपागम का अन्याधार कोंश्य एक रूपता का नियम तथा वर्तमान भूत की कुंजी है। पर चले जाता है, वो क्या परवद बन जाता है। फिर उसमें क्या होता है? अपरदन वगेरा होता है तो फिर नीचे होते जाता है, नीचे होते जाता है। फिर मैजान बज़ जाता है, यहीं उसका क्या है? एक काल अनुक्रम उसकी सर्रचना है। यही है उसका अधार तो इसमें क्या कह गया है? एक रूपता तो इसमें क्या है? उसके रूप एक ही पुनह परिवर्तित हो जाएगा। लेकिन चाहिब उसका समय चेंज बस होता है, बांकि सब कुछ एक ही है. इसलिए उसमें कहला है वरतमान भूत की कुण्जी है. जो भूत काल में हुआ था, वही वरतमान में भी हो रहा है, किन्तु उसकी समय बस में परिवर्टन है. ये इसका कहले का मतलब है. फिर आपका second है ये हम part two में देखेंगे आपकी जो भू आकरितिक संखल पनाय होश में आपके एक रुपता के शिधान्त है भू वर्तवान भूत की कुंजी है ये सभी क्या है आपका second part में देखेंगे जश्ट इसकी बादवाले में तो फिर है आपका अगला question भू आकरितिक क्विसलेशर के परिणामात्मक या अनुभविक उपागाम का प्रयोग उस स्थिति में किया जाता है जब किसी छेत्र की इसला कृति अत्यधिक अपर्दन की कारण क्या हो जाता है लूप तो हो जाता है हमने बताया आपको एक समतल मैदान पठार के रूप लेता है परवत का लूप लेता है फिर क्या हो जाता है वापस पठार के रूप फिर मैदान के रूप ले लेता है इस विधी का उपयोग करते हैं। यह होता है आपका। फिर आपका नेश्ट क्विस्टन है। अध्यान किया जाता है यानि कि क्या किया जाता है इसके अंतरगत भू आकरितिक पिसलेशार के अंतरगत प्रादेशिक उपागम यानि कि किसी व्रिहट छेत्र की उस प्रदेश की जो इसला करितिक समू है यानि कि बड़े छेत्र की जो इसला कृतिक समुह है उसका क्या करते है दिर्घकालिक मापक का संदर्भ में उसका अध्यान करते है यानि कि बहुत लंबे शमय के छेत्र में उसका अध्यान किया जाता है यह आपका प्रादेशिक उपागम के तात्वरी है यानि कि किसी बड़े छेत्र के जो समुहों मे इसला कृति है, उसका निर्मान कैसे हुआ, किस ब्रकार हुआ, उसका विकास कैसे हो रहा है, इसका अध्यान इसमें किया जाता है, यह होता है का प्रादेशिक अध्यान, फिर आपका अगला है, भू आकृतिक विश्लेशर के क्रमबध या कार्यकालिन उपागम से क्या भू आक्रितियों की व्याख्या के क्रमबध उपागम के अंतरगत विभीन पर्यवरणी दसाओं में इस्थर उपों को निर्मित करने वाले प्रक्रमों के परिचालन के मापन तथा विश्देशर को सम्मिलित क्या जाता है। यानि कि छोटे-छोटे भागों में उसकी जलवाई है, इस्थर रूप है या उसके जो ताप मान है इन सभी को क्या करते हैं? बांट कर उसका अध्यान करते हैं। यही आपका हो जाता है क्रमबध उपागम। फिर आपका नेश्ट क्वेशन है। प्रयोक साला परियावच्छण करते हैं। किस प्रकार के सररजनके है फिर आपका सेकेंड क्या होता है इसमें सोधविधी जो है कारियालय परियाविक्षड याने की जो इस थलों की जो सरविक्षड करते हैं उसके क्या करते हैं कारियालय में आकर उसका चितरांकन करते हैं या उसका सही तरीके से विशलेशाड कर वयाख्या करते हैं या उसको प्रदर्सीत करते हैं अगला है आपका शैध्धान्तिक कार्य तो शैध्धान्तिक कार्य के अंतरगत क्या करते हैं आकड़ों तथा विवरणों की उसकी शाड़ियान वरगी करण सांखिकी एवं गड़िती वयाख्या किसके सद्धानतिक कार्यक नंतर्गत अगला question मनता है भू आकरितिक विशलेशरण ज़ैशरण विधिक तो भू आकरितिक विशलेशर विधि इसका मतलब क्या है भू आकरितिक समस्शाओ एवं पहलियों को सुलजाना उसके सुलजाने के लिए जिस विधी का प्रयोग करते हैं वही है आपका भू आकृतिक विशलेशर विधी जो भू आकृति है यानि कि इस्थारूप है उसमें जो समझ चाएं है या कुछ पहलिया यानि कि उसमें कुछ समझ आ रही है जो हमें समझ में नहीं आ रहा है यानि कि हमारे लिए एक पहली बन गया है वो उसे सुलजाने के लिए एक विधी का प्रयोग क्यारते हैं वही क्या कहलाता है हमारा विशलेसर विधी कहलाता है फिर आपका अगला क्वेशन है भू आकरितिक विशलेसर विधी कौन कौन से है तो भू आकरितिक विश्लेशर विधी निमने है कौन सा निगमान विधी आकमान विधी और विश्लेशर विधी विश्लेशर विधी तो आप देखी चुके है यह आपका निगमान विधी और आकमान विधी निगमान विधी में क्या होता है जो आक्ड़े होते हैं उनके आपके जो वैज्ञानिक विधी है वो इसमें आ जाता है और जो निग्मन और आक्मन विधी ये सभी हम आपको अगले पार्ट में बताएंगे आज की वीडियो यहीं स्टॉप करते हैं अगले पार्ट में हम देखेंगे भूव आक्रितिक श्रंकल्पनाय या आवधारनाय इन्षे शमंदी जितने भी सोट क्वेस्टन आंसर है जिसमें है आपके वर्तमान भूत की कुंजी है या किस ने कहा ये सभी आपके एक रुतावात के सिधानत किस ने दिया ये सभी क्वेस्टन हम किस में देखेंगे पार्ट टू में तो उसी में हम आगमन विधी, निगमन विधी, विसलेशल विधी ये तीनों को भी हल करेंगे तो चलिए विडियो यहीं इस्टाव करते हैं यदि आपको किसी भी तरह की समस्या आया तो वाट्साप ग्रूब जो लिंक दिया हुआ है वहां से जॉइन हो जाए और वहां से आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं कि आपने शमर्शाओं का शमधान पाश रखते हैं तो के फिर मिलते हैं नेश्ट वीडियो में थन्याद